हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने CTET के CDP के सेक्शन को करेंगे, यानी कि बाल विकास के सेक्शन को करेंगे। और बाल विकास के सेक्शन में आप क्या देख रहे होंगे कि आपको अब तक क्वेश्चनों को काटना या क्वेश्चनों को चुनना आ गया होगा। अब क्वेश्चनों को चुनने की कला जो अगर आप में डेवलप हो गई है तो कहीं ना कहीं आप में एक चीज़ का डेवलपमेंट हो गया है, यानी कि आप अब 75 नंबर कहीं ना कहीं अपने आसानी से ला सकते हो। तो बाल विकास के ये जो चरण हम सिखा रहे हैं आपको, और बाल विकास के चरण यानी कि आपका पेपर है 21 तारीख को, ठीक है, इस 15 तारीख तक आपको ये सारी चीज़ें एक बार और सारी दोहरा दी जाएंगी और उसके बाद आपकी बाल विकास की ये जो क्वेश्चन आंसर्स वाली क्लास है वो बंद कर दी जाएगी, जिससे आपको फिर आपको थ्योरी के जितने भी टॉपिक्स हैं वो एक एक छोटी छोटी शॉर्ट शॉर्ट वीडियो, जैसे ADHD है आपका, इस तरह की वीडियो आपको दे दी जाए, जिससे क्या हो कि आपको वो चीज़ भी यानी कि थ्योरी सेक्शन भी समझ में आए। ये पैडागोजी सेक्शन है, ये थ्योरी सेक्शन कहीं ना कहीं ये भी इंपॉर्टेंट है, यानी 15 नंबर पैडागोजी में यानी 75 नंबर हमारे पैडागोजी में आने चाहिए। अब हम जैसे S S E sorry E V S की ये क्या कर रहे हैं, थ्योरी का हम इससे लगा लेंगे अंदाज़ा किस तरह सॉल्व करना है, और हमें पैडागोजी तो यानी कि 15 तारीख को आपको 16 तारीख से लेकर यानी कि 16 तारीख से लेकर 21 तारीख को आपका पेपर है, 20 तारीख तक के बीच में सारे के सारे ऐसे टॉपिक करवाए जाएंगे जो आपके कहीं ना कहीं आखिरी टाइम में दिमाग में घुस जाएं। और आप क्या करो, जैसे यानी कि जैसे होता है ना कि खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ और 21 तारीख को आपको कर देंगे उल्टी एक तरह से पेपरों में, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या है आखिरी टाइम में वही सारी चीज़ें करवाई जाएंगी। चलिए तो समय व्यर्थ न करते हैं, आज का क्वेश्चन आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला क्या कहता है, एक अध्यापक को कक्षा में विद्यार्थियों के बीच सहभागिता, बातचीत और वैचारिक बहस को बढ़ावा देना चाहिए। देखो मैंने आपको इस तरह का क्वेश्चन कल कराया था, ठीक है, उसमें मैंने क्या कहा था, जब आपकी क्लास में देखो ये है आपकी क्लास, मान के चलिए ये क्लास है, यहाँ पर ब्लैक बोर्ड है, यहाँ पर आप है, ये आपकी रोज़ लगी हुई है, ठीक है, 40 बच्चों की, 10 बच्चे यहाँ बैठे हैं, 10 बच्चे यहाँ बैठे हैं, 10 यहाँ, 10 यहाँ, 40 बच्चों की क्लास है, ठीक है। अब आपने कोई टॉपिक पढ़ाया, मान लीजिए आपने पर्यावरण के साधन पढ़ाया, ठीक है, पर्यावरण के साधन पढ़ाया, आप बोलते गए बोलते गए बोलते गए और उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, यानी कि आपके बच्चे ने ना क्वेश्चन पूछा, ना उसके बारे में आपने उनसे चर्चा करी, ना कुछ करी, तो वो कहीं ना कहीं क्लास हो जाएगी जीरो, यानी कि जीरो क्लास के श्रेणी में आ जाएगी। और जीरो क्लास के श्रेणी में मतलब कि आप क्या हो, बोलने वाले, वो क्या है, दर्शन वाले, यानी कि मुख दर्शन वाले। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, अगर हमारी आपसे क्या है इंटरेक्शन हो जाए, आप मुझसे क्वेश्चन पूछो, मैं आपको उस चीज़ का चीज़ों को बताता रहूँ, तो कहीं ना कहीं ये होती है क्लास इंटरेक्टिव। यानी कि दुनिया में, दुनिया की बात कर रहा हूँ, यानी कि इस पृथ्वी पर कभी भी आपको अगर ज्ञान प्राप्त कर रहे हो तो उसमें समस्या आएगी आएगी, ठीक है। और समस्या यानी कि चाहे आप कोई सा भी टॉपिक, या आपने मान लो अगर आपने पहली बात तो टॉपिक पढ़ा नहीं होता, अगर आपने पढ़ा हुआ है टॉपिक है तो तब आप उसको यानी कि मुख दर्शन के रूप में उस चीज़ को एडवांस तौर पर जान सकते हो। नहीं तो आप क्या करोगे, अगर आप पहली बार देख रहे हो या पहली बार उस चीज़ को समझ रहे हो तो आपको क्या है, कहीं ना कहीं एक जैसे सौ शब्द अगर टीचर बता रहा है तो क्या है दस शब्द में या पाँच शब्द में आपको दिक्कत होने वाली है। तो ये होती है आपको टीचर स्ट्रेटजी में पता होना चाहिए सब चीज़ें। तो पहला हो जाएगा बिल्कुल सही। दूसरा क्या है, बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा अपने वातावरण के बारे में अर्थ सृजन की समक्ष होते हैं। तो यानी कि ये बिल्कुल सही बात है और ये पॉजिटिव बात है, यानी कि ये भी पॉजिटिव होगा, ये भी पॉजिटिव होगा, तो ये कटेगा, ये कटेगा, ये कटेगा, बच्चे कौन सा ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। अधिगम एक सक्रिय प्रक्रिया, बिल्कुल सक्रिय प्रक्रिया जो एक सांस्कृतिक संदर्भ में होती है। ठीक है जी, होती है, बिल्कुल होती है। अब सामाजिक की बात आ गई, ठीक है, किसकी बात आई, सामाजिक की। मैंने आपको क्या कहा था, सामाजिक की जब बात आती है तो क्या बात होती है, यानी कि सॉरी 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 सांस्कृतिक की जब बात आती है तो संस्कृति के साथ क्या जुड़ता है, समाज जुड़ता है, यानी कि सामाजिक जुड़ेगा। तो संस्कृति के साथ मैंने आपको कहा था, संस्कृति के साथ हर बार क्या आएगा, सामाजिक आएगा, यानी कि समाज और संस्कृति। देखो आप क्या हो, ये आपका घर है, ठीक है, आपके घर में आपके पापा, मम्मी, आप, आपका भाई, आपकी बहन, यानी कि पांच मेंबर हैं, ठीक है। आपकी मम्मी ने आपको जन्म दिया, ठीक है, वो क्या थी, एक सामाजिक प्राणी थी, यानी कि समाज में रहने वाला हर व्यक्ति सामाजिक प्राणी होता है, ठीक है। आपको जन्म दिया तो आपने सबसे पहले किससे मिले, कौन से सामाजिक प्राणी से मिले, आप अपनी माँ से मिले, फिर अपने पिता से मिले, फिर अपने भाई बहनों से मिले, फिर क्या है जो उनके आपके चाचा होंगे उनसे मिले, ताऊ होंगे उनसे मिले, दादा होंगे उनसे मिले। तो क्या है, एक सामाजिक परिवेश हो रहा है। अब आपके घर की जो संस्कृति है, यानी कि जो आपकी संस्कृति है, तो वो कहाँ से अडॉप्ट हो रही है, और समाज से अडॉप्ट हो रही है, यानी कि समाज के द्वारा चल रही है। तो समाज के द्वारा जब चल रही है तो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में जहाँ भी आपको संस्कृति या सम, संस्कृति की जगह अगर यहाँ समाज होता तो यहाँ और यहाँ पर संस्कृति होता तो आपका आंसर वही होता, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक संप्रत्यय से अधिगम को बढ़ावा देते हैं? तो कौन सा हो जाएगा? देखो इसमें क्या हो गया, नए ज्ञान को विद्यार्थी के पूर्ण ज्ञान से जोड़ना, ठीक है, पहला ही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि आप बताओ, आपने पहले साइकिल चलाना सीखा, तो साइकिल चलाने में जब पहली बार साइकिल चलाने सीखी होगी तो आपको क्या, आपको हैंडल का पकड़ने में दिक्कत हो रही होगी, हैंडल पकड़ने में डिसबैलेंस हो रहा होगा। अब जब आपने अच्छी तरह साइकिल चलाने, गिरे भी होंगे, ठीक है, ये बात मान के चलता हूँ, पर आपका जो ज्ञान है यानी कि पूर्ण ज्ञान, अब मैं आपको कह दूँ जी मोटरसाइकिल चला लो, ठीक है, अब मोटरसाइकिल में भी मान लो उसमें गियर वेयर की झंझट छोड़ दो, मान लो आजकल इलेक्ट्रिक, जैसे इलेक्ट्रिक बाइक आती है उसमें सिर्फ एक्सीलेट करना होता है, तो वो चीज़ आपको दे दी जाए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, बिल्कुल एज it is वैसे ही चलाओगे, आप ना गिरोगे ना कुछ, क्योंकि आपको हैंडल पकड़ना आ गया है। यहाँ से जो आपने क्या नहीं पूर्ण ज्ञान से जो सीखा वो आ गया है, ठीक है, तो इसलिए कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट सबसे बेटर माना जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्न में से कौन सा उपागम ज्ञान के निर्माण में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को क्रमतर रूप से देखता है? अब इसमें से हम क्या काटेंगे, जो अपवादित वर्ड है, यानी कि ये क्या कह रहा है, डाउन प्ले, डाउन प्ले की बात कर, approach of down play role the student, active agent, non construction, यानी इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है, यानी कंठस्थ स्मरण का उपागम जो ज्ञान के निर्माण में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को कम तर करता है, यानी कि क्या कह रहा है, और ये क्या करते हैं, ये ज़्यादा करते हैं, खोजबीन, अन्वेषण, खोज अधिगम, ये क्या है, अगर ये क्या पूछ रहा है, नेगेटिव, ये क्या है, नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गए, आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेनू हमेशा समाधान में विभिन्न पहलुओं पर विचार करने के अंत में कोई सही साधन ढूंढ लेती है। वह समस्या को हल करने के लिए डैश प्रक्रिया को सोच कर प्रयोग करती है। देखो क्या कर रही है, वो कर रही है डाइवर्जिंग, तो क्या हो गया वो डाइवर्जिंग, यानी कि डाइवर्जिंग में कौन सा आ जाएगा, तो सबसे पहला हो जाएगा आपका अपसारी, यानी कि अपसारी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंग्लिश में भी लिख लीजिए डाइवर्जेंट, ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं हम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छब्बीस विद्यार्थियों की त्रुटियों के संबंध में अध्यापक को क्या करना चाहिए? उसकी जो त्रुटि है उसे कहीं ना कहीं एक तरह से अवसर के रूप में देखना चाहिए। तो सबसे पहले क्या है, नकारात्मक पुनर्बलन द्वारा त्रुटियों को कम करना चाहिए, बिल्कुल गलत। दंड देना, दंड देना तो बिल्कुल नेगेटिव आंसर है। उन अधिगमों अधिगम कमियों को खोजना चाहिए जिसके द्वारा वजह से वह त्रुटियां हुई हैं, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। संज्ञान और भावना, यानी कि संज्ञान और भावना जो होती है वो किसके लिए होती है, किससे होती है, परस्पर होती है, स्वतंत्र होती है, कभी-कभी होती है, इस तरह का आपका क्वेश्चन पूछा गया। तो यह एक दूसरे से स्वतंत्र होती है, नहीं जी, एक दूसरे के कभी-कभी, यानी कि क्या हो जाएगा इसका, कभी कभार ही संबंधित होती है, नहीं जी, एक दूसरे से परस्पर संबंधित होती है, बिल्कुल सही है। तो यानी कि वो क्या होंगी, एक दूसरे से बिल्कुल परस्पर संबंधित होती हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं। एक विद्यार्थी जो बार बार मिलने वाली असफलताओं के कारण उसकी योग्यता की कमियों को माना जाता है, उसमें कौन सी भावना पैदा हो गई? अब इस क्वेश्चन से एक चीज़ और ध्यान रखना, एक क्वेश्चन पूछा जाता है, एक बच्चा फेल होता है तो उसमें किसकी गलती है, बच्चे की गलती है, टीचर की गलती है, स्कूल की गलती, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो उसमें स्कूल किसी बच्चे की गलती नहीं है, टीचर की गलती है। पढ़ा कौन रहा है, बच्चा, टीचर पढ़ा रहा है, और टीचर पढ़ा रहा है, और अगर टीचर पढ़ा रहा है उसने उसे सही तरह नहीं पढ़ा तभी बच्चा फेल होता है, ना कि कहीं ना कहीं बच्चे की लापरवाही से। क्योंकि हमें क्या करना है, बच्चा अगर उस क्लास में उससे ध्यान नहीं दे रहा है तो हमें उस तरह का इफेक्टिवनेस लानी है कि बच्चा वहीं पे फोकस करे। क्यों बच्चा क्या है, मान लीजिए आप उसे कहानी सुना रहे हो, आपकी कहानी में इतना दम है ही नहीं कि आप उसे रिझा सको अपनी तरफ। तो यही कहीं ना कहीं, जैसे मान के चलिए एक बच्चा क्या करता है, अपने पापा मम्मी की कहानी सुनाने से अच्छा वो अपने दादा दादी के साथ कहानी सुनना पसंद करता है। क्यों? क्योंकि उसके जो कहानी सुनने का जो एक तरह से मस्तिष्क है वो क्या कर रहा है, लुभाने वाला होना चाहिए। तो लुभाने वाले में इसका क्या आंसर हो जाएगा, उच्च आत्मसाती, ये नहीं होगा, यानी कि ये दूसरा क्वेश्चन है, वो दूसरा क्वेश्चन है, पर इसका चीज़ का ध्यान रखना, इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है। अधिगम का भी नहीं होगा, यानी कि ये भी नहीं होगा। अच्छा, हम क्या कर रहे हैं, असफलता की बात कर रहे हैं, तो असफलता में हो जाएगा अधिगम निस्हास्यता, तो ये हो जाएगा इसका आंसर, यानी कि लर्न हेल्पलेसनेस, ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे देखते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में किस पर जोर दिया गया है? तो किस पर जोर दिया गया है इसमें भाई आपको जब शिक्षा नीति में दो चीज़ों पर जोर दिया गया, एक तो मातृभाषा, एक बहु विषय कर विषय सॉरी एजुकेशन, यानी कि मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन के ऊपर दिया गया है, मल्टी डिसिप्लिनरी एडुकेशन एजुकेशन, ठीक है, तो ये आपको दिया गया है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। डैश अधिगम को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। भाई डैश अधिगम में नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है तो वो होता है कुपोषण। क्या होता है? कुपोषण। और ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है तो आपको पता होना चाहिए। अगर आप मान के चलो, चलो मैं आपसे कहूँ खाली पेट आपको मैं, यानी कि आप 2 दिन से भूखे हो, 2 डेज से आपको मैंने खाना नहीं दिया, तीसरे दिन आपको मैं कह दूँ कि इस खेत में काम करना है, चलो खेत में भी काम नहीं करना है, मैं आपको कहूँ कि ये जो किताब है 20 पन्नों की, इसे 10 बार पढ़ना है। क्या करना है? 10 टाइम्स पढ़ना है। तो पहले टाइम भी आप पे नहीं पढ़ी जाएगी। क्यों? क्योंकि आपके पेट में, जिसे कहते हैं ना पेट में चूहे कूदना, वो चूहे कूदते रहेंगे और चूहे कूदने की वजह से कहीं ना कहीं आपका मस्तिष्क उस कार्य को करने के योग्य नहीं रहेगा। इसलिए कुपोषण व्यक्ति को क्या करता है, उसे एक तरह से मस्तिष्क से हरा देता है, और मस्तिष्क जिससे जो हार गया वो कहीं ना कहीं पूर्ण रूप से हार गया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए आज के क्वेश्चन आंसर दें। और एक चीज़ और देखिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर करिए जो रितु मैडम करा रही है, और प्रीवियस ईयर के पेपर किसी को चाहिए तो इंग्लिश वाले स्टूडेंटों के लिए क्या है, 299 में फोर चार बुक मिलेंगी, जिसमें से 2011 से लेकर 2019 तक के, 2021-22 के, 2022-23 के, और एक बुक आपको फ्री मिलेगी जो कि है आपकी ईवीएस की, ठीक है। ये चार बुक आपको 299 में मिलेंगी। 199 में आपको हिंदी वालों के लिए, यानी हिंदी मीडियम के लिए, ये English Medium के लिए, ठीक है, हिंदी मीडियम के लिए 21-22 की बुक मिलेगी, 22-23 की बुक मिलेगी, और इसी के साथ इसमें भी आपको फ्री एक ईवीएस की बुक मिलेगी, यानी कि तीन बुक आपको 199 में मिलेगी, जो कि इसकी कीमत क्या है, हर एक बुक की कीमत आपकी कितनी रखी गई है ऑफर में 99, यानी कि ऑफर में 99 रखी गई है। वैसे आप लोगे तो इसकी कीमत ज़्यादा है, यानी अगर सिंगल सिंगल बुक लेनी है ऑफर में आपको तो 99 है, अगर आपको अलग अलग बुक लेनी है तो आपको देख लीजिए। चलिए ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। Thank you.